पाकस्तान के आतंकवादियों से मुठ भेड में भारत के तीन जवान शहीद हो गए थे इन आतंकवादियों ने अपनी कुरूरता का परचे देते हुए एक जवान के शव के साथ बरबरता की और शव का सिर्ख काट दिया ये जानकारी इंडियन आर्मी की नौर्दन कमाड ने दी थी भारतिय सेना ने भी पाकस्तान को करारा जवाब देते हुए पाकसेना के एक अधुकारी समेच साथ पाकस्तानियों को मार गिराया इधर सेना ने पाकिस्तान की हरकत काब बदला लिया उधर पाकिस्तान की कुरूरता के शिकाल हूँ तीनों भारती जवानों को सेना ने अंतिम विदाई भी दी इन जवानों के शवों को तिरंगे में लपेट कर पूरे सम्मान के साथ आखरी विदाई दी गए साथ इन जवानों के अंतिम संसकार में भी बड़ी संख्या में लोग उम्डे सभी आखे नम थी सबकी जुबा पर शहीदों के लिए आखरी सलाम था और सब पाकिस्तान को सबक सिखाने की गुजारिश सेना और सरकार सेख कर रहे थे माचिल हमले में शहीद हुए जवान मनोज कुश्वा के गाउं में भी लोग शहीद को आखरी विदाई देने के लिए उम्डे सबने भीगी पलकों से मनोज को भाव भी नीश्वरधा अंजली दी और उम्मीद जटाई कि सेना जल्दी पाकस्तान को इस हरकत का करारा जवाब देगी आपको बता दें कि इस हमले के बाद सेना ने भी कसम खाई थी कि वो इन जवानों की मौत का बदला पाकस्तान से जरूर लेगी और सेना ने अपनी कसम पूरी भी की सेना की कारवाई में पाकस्तानी सेना के अधिकारी समेख साथ लोहों का मारा जाना इस बात का पुक्ता सबूत है